हेलो स्टूडेंट्स, आज हम बात करेंगे animal husbandry के फर्स्ट लेक्चर के बारे में, जो आपको किसी भी एंट्रेंस एग्जाम हो चाहे फिर आपके कंपटीशन एग्जाम हो, आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। तो देखते हैं आप लोगों से कितने क्वेश्चन बनते हैं। तो बच्चों पहला क्वेश्चन आप लोगों के लिए जो ऑलरेडी पेपर में पूछा जा चुका है, शुरुआत करते हैं इस क्वेश्चन से। तो बच्चों आप रीड कीजिए क्या है बच्चों फर्स्ट क्वेश्चन आपका। फर्स्ट क्वेश्चन है बच्चों आपका कि निम्नलिखित में से किस बीमारी को पशु प्लेग के नाम से जाना जाता है। मतलब आपने सुना होगा which is which of the following disease known as cattle plague. क्या होती है बच्चों प्लेग, क्या होता है? तो प्लेग को कहा जाता है बच्चों रेंडर पेस्ट। आपने देखा होगा प्लेग आपको जानवरों में देखने को मिलता है, चाहे घोड़े में हो, चाहे आपके गाय भैंस में हो, चाहे डॉग में हो, ये आपको देखने को मिलता है। इसको किस नाम से जाना जाता है बच्चों? इसको ताउन के नाम से जाना जाता है। संसार की सबसे पुरानी महामारी मानी जाती है बच्चों ये। इसको क्या कहा जाता है? ब्लैक डेथ के नाम से भी जाना जाता है। याद रखेंगे कल को ऑप्शन में आपको ब्लैक डेथ मिल जाता है, ठीक है। और आपको क्या मैं पेस्ट के नाम से भी यदि आता है, ये चूहे में भी देखने को मिला था, ठीक है। जो किस बैक्टीरिया के कारण से होता है बच्चों, किस बैक्टीरिया, किस जीवाणु के कारण से होता है? पास्चुरेला, ठीक है, पेस्टिस नामक जीवाणु है जिसको बैक्टीरिया बोलते हैं, इस कारण से ये होता है। और ये शुरुआत में बच्चों निमोनिया का रूप धारण कर लेता है। तो I hope यदि यहाँ से आपको क्वेश्चन यदि नेक्स्ट टाइम बनते हैं, ये ऑलरेडी पेपर में आई हुई क्वेश्चन की प्रैक्टिस सेट सीरीज चल रही है बच्चों, आपको पसंद आने वाली है। चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियो को शेयर करना ना भूलें बच्चों। तो याद रखेंगे आप लोग, यदि यहाँ से पेपर में यदि आपको क्वेश्चन देखने को मिलता है तो क्या लिखना है आपको कि जो रेंडर पेस्ट है बच्चों, ये क्या है बच्चों, पशु प्लेग का ही एक अन्य नाम है। इसको साथ में ताउन के नाम से भी जानते हैं, ब्लैक डेथ के नाम से भी जानते हैं, पेस्ट के नाम से भी जानते हैं। और इस जो किस जीवाणु के कारण से होता है बच्चों ये पशु प्लेग या रेंडर पेस्ट, तो पास्चुरेला पेस्टिस के कारण से होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं बच्चों, ठीक है। तो ये आप इंग्लिश में भी देख सकते हैं, आपको किस में देखने को मिल जाता है बच्चों, बफेलो में देखने को मिल जाएगा आपको, जितने भी कैटल है डोमेस्टिक, ठीक है, एनिमल में देखने को मिल जाएगा आपको, ठीक है। तो ये सारी चीज़ों में आपको देखने को मिल जाएंगे, याद रखेंगे आप लोग। सेकंड क्वेश्चन बच्चों आपके लिए क्या रहेगा कि पोल्ट्री में कृमिहरण, डिवर्मिंग जो जिसको नाम दिया गया है, डिवर्मिंग नाम दिया गया है, ठीक है, ये किसके खिलाफ होती है? तो बच्चों ये आपको किसमें देखने को मिल जाती है, ये आपको डॉग में भी देखने को मिल जाती है। तो इसमें क्या किया जाता है बच्चों, इंटर पैरासाइट्स, ठीक है, आंतरिक परजीवी जिसे कहा जाता है, उसके खिलाफ इसका यूज किया जाता है। तो इसमें क्या होता है बच्चों, कुत्तों में देखने को मिलती है क्योंकि ये पेट के कीड़े मारने के लिए उपयोग की जाती है। पोल्ट्री में जो कृमिहरण होता है, इसका मतलब क्या होता है बच्चों की किसी पशु को पेट के कीड़े मारने वाली दवा खिलाना क्या कहलाता है हमारा, कृमिहरण या हमारा डिवर्मिंग कहलाता है। तो I hope यदि नेक्स्ट टाइम यदि आपसे पूछा जाए कि भाई पोल्ट्री में कृमिहरण का मतलब क्या होता है, तो पेट में कीड़े मारने वाले, मतलब आंतरिक परजीवी को मारना, पैरासाइट्स को मारना, इंटरनल पैरासाइट्स को मारना ही, किल करना ही क्या कहलाता है हमारा, ठीक है, कृमिहरण या डिवर्मिंग कहलाता है। बन जाएगा I hope बच्चों आप लोगों से। क्वेश्चन नंबर थर्ड, आप लोग भी ट्राई कीजिए बच्चों क्वेश्चनों को और कमेंट सेक्शन में जरूर कमेंट्स करते जाइए क्वेश्चन वाइज। हमसे पहले आप सॉल्व करके आंसर को दिखाइए। आई होप आपको काफ़ी इंटरेस्ट लगेगा और आपकी तैयारी भी हो जाएगी बच्चों कमेंट्स करने पर। Question number third, which one of the following is a major milk protein. आपको पता है बच्चों मिल्क में जो प्रोटीन होता है वो क्या होता है बच्चों, दो होते हैं, एक होता है कैसीन, एक होता है आपका, ठीक है, कैरोटीन। तो बच्चों कैसीन जो होता है, ठीक है, वो किस में पाया जाता है बच्चों, दूध में कैसीन पाया जाता है, याद रखेंगे आप लोग, ठीक है। तो गाय का दूध जो पीला दूध होता है वो किस कारण से होता है, कैरोटीन के कारण से होता है। और भैंस का जो सफ़ेद रंग होता है बच्चों वो कैसीन के कारण से होता है। ये दोनों चीज़ें तो आपको पहले से पता होगी, पेपर में कई बार क्वेश्चन बन चुका है कि भाई दूध का पीला रंग किसका होता है, गाय का, और सफ़ेद रंग किसका होता है, दूध का, भैंस का होता है। तो जो पीला रंग होता है वो कैरोटीन के कारण से होता है और सफ़ेद रंग जो होता है बच्चों वो कैसीन के कारण से होता है। तो बच्चों ये लगभग जो कैसीन की मात्रा होती है गाय के दूध में वो कितनी होती है बच्चों, 3.5 के आसपास होती है और भैंस में 3.6 के आसपास पाई जाती है, ये याद रखेंगे आप लोग, ठीक है। ये जो आपका प्रोटीन है, ठीक है, वो क्या होता है, कैसीन होता है और कैरोटीन होता है। मतलब कैसीन क्या है, एक प्रकार का प्रोटीन है बच्चों, याद रखेंगे, ठीक है। Question number four, which of the following is an example of the variable input in a dairy farm. ठीक है, वेरिएबल का ही मतलब आप रखेंगे बच्चों, वेरिएबल का मतलब क्या होता है आपका पता है आपको, जो चर होता है, चर मतलब क्या होता है, बदलना, ठीक है। चर मीन्स क्या होता है बच्चों, बदलना। तो भाई किसको बदला जा सकता है, फार्म मैनेजर लेबर को, नहीं भाई तो मालिक होगा वो नहीं बदल सकते। स्थायी रूप से कार्य करने वाले श्रमिकों को आप बदल सकते क्या, नहीं बदल सकते, ठीक है। फार्म फैमिली लेबर, भाई जो फैमिली है, परिवार है श्रम करने वाला, उसको आप नहीं बदल सकते। तो आप किसको बदलोगे बच्चों, ठीक है, कैजुअल हायर्ड लेबर, जो मतलब आपने तत्कालिक बदले हुए, तो ये आपका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। आकस्मिक कार्य पर रखेगा श्रमिक क्या कहलाते हैं आपके, कैजुअल हायर हायर्ड लेबर कहलाते हैं, या तो उनको क्या बोलेंगे लोग, वेरिएबल इनपुट बोलते हैं, कि जिनको आप क्या कर सकते हो, बदल सकते हैं, याद रखिएगा वेरिएबल यदि आया तो। नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों, क्वेश्चन नंबर फाइव क्या है, the internal weight of cattle shed, मतलब wall to wall is known as, मतलब पशुशाला की जो दीवार से दीवार की आंतरिक चौड़ाई होती है उसे क्या कहा जाता है, उसको कहा जाता है बच्चों स्पेन कहा जाता है। क्या कहा जाता है, स्पेन कहा जाता है। दीवार से दीवार की जो चौड़ाई होती है उसको किस कैसे कैसे मेजर किया जाता है, किस नाम से जाना जाता है, स्पेन के नाम से जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर सिक्स, जो in cattle full set of permanent, ठीक है, incisor appear at the age of, मवेशियों में स्थायी कृंतक दांतों का पूरा सेट किस उम्र में दिखाई देता है, मतलब पूरा सेट जो बनता है दांतों का, ये पूरा सेट दांतों का कैसे बनता है, ठीक है। तो बच्चों कैसे बन, किस एज में बनता है ये आपकी, ठीक है, आपकी चार से पाँच साल की एज में उनके दांतों का सेट बन जाता है, याद रखेंगे आप लोग, ठीक है। तो चार दांत गोवंश स्थायी दांतों की जो संख्या होती है वो लगभग क्या होते हैं आपके, ठीक है, सत्ताईस से तेरह माह के बाद ही दिखाई देते हैं चार दांत। लेकिन जो पूरा का पूरा सेट दिखाई देता है वो आपको कितने महीने में बाद दिखाई देता है बच्चों, ठीक है, लगभग अड़तालीस से, ठीक है, कितना साठ मंथ के बीच में दिखाई देता है। और आपका अड़तालीस से साठ ठीक है, मंथ में क्या नजर आते हैं, पूरा का पूरा एक सेट आपको दिखाई देता है परमानेंट इंसीजर का, याद रखेंगे बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number seven, amount of milk remain in the udder after normal, ठीक है, मिल्किंग इज कॉल्ड। सामान्य दूध धोने के बाद में जो थन में जो दूध बच जाता है वो बछड़े के लिए छोड़ देते हैं बच्चों, तो वो क्या कहलाएगा आपका, लेफ्ट वाला, लेफ्ट मतलब क्या कहलाएगा आपका, ठीक है, रेसिड्यूल मिल्क कहलाएगा। क्या कहलाएगा, शेष दूध, क्या कहा जाएगा, रेसिड्यूल मिल्क, या क्या कहा जाएगा बच्चों, शेष दूध उसे कहा जाएगा, याद रखेंगे आप लोग। फिर क्वेश्चन नंबर एट क्या हो जाएगा बच्चों, the thumb rule of dairy farming, ठीक है, हाथ का रूल जिसे माना जाता है, one labour for every dash dairy cows. Dairy farming का थंब रूल प्रत्येक डैश डेयरी गायों पर एक लेबर है, ठीक है, कितनी डेयरी गाय पर, मतलब दस डेयरी गाय यदि होंगी, दस गायों पर एक लेबर को रखा जाता है, ऐसा माना जाता है। किस किस पर बच्चों, थंब रूल के अकॉर्डिंग, याद रखेंगे आप लोग। अब बच्चों थंब रूल के हिसाब से यदि और देखा जाए तो उनको जो दिया जाता है, खाना दिया जाता है, वो लगभग कितना दिया जाता है बच्चों, दो केजी के आसपास दिया जाता है, दो से ढाई केजी, ठीक है, पर सौ केजी पर, मतलब सौ केजी का यदि कोई क्या है गाय है तो उसको कितना दिया जाएगा खाना, दो से ढाई केजी दिया जाएगा। भैंस यदि है तो कितना दिया जाएगा बच्चों, थोड़ा सा बढ़ा दिया जाता है, तीन केजी तक कर दिया जाता है, याद रखेंगे आप लोग। तो बच्चों यदि लैक्टिंग एनिमल की बात करेंगे, यदि वो दूध देने वाली गाय है तो कितना दिया जाता है बच्चों, एक केजी की मात्रा बढ़ा दी जाती है, याद रखेंगे आप लोग। क्वेश्चन नंबर नाइन, ठीक है, क्या लिखा है, as the thumb rules आ, ठीक है, pregnant crossbred cow is given dash KG per day extra concentrate allowance, मतलब कितना दूध, मतलब कितना आपको खाना ज़्यादा खिलाया जाता है। तो मैंने आपको अभी बताया था बच्चों कितना खिलाया जाता है, एक केजी आपको ज़्यादा खाना उनको देना होगा। आपको समझ में आ गया बच्चों कि एक गर्भवती क्रॉसब्रेड गाय को गर्भावस्था के उन्नत चरण के दौरान खुराक मतलब राशन में कितने किलो को थोड़ा सा क्या करना चाहिए, अलाउंस देना चाहिए, ज़्यादा देना चाहिए। तो एक केजी की मात्रा क्या हो जाती है बच्चों, खाने में बढ़ा दी जाती है, याद रखेंगे। यदि तीन केजी है तो चार केजी कर दिया जाएगा, ढाई केजी है तो साढ़े तीन केजी कर दिया जाएगा। आई होप आप समझ गए होंगे। What is the fat percentage of the standardize milk, तो मानकीकृत दूध का वसा प्रतिशत क्या होता है बच्चों, लगभग 4.5 के आसपास होता है, ठीक है, याद रखेंगे आप लोग। तो याद रखेंगे 4.5 किसका होता है बच्चों, आपका स्टैंडर्ड होता है, और जो सॉलिड नॉट फैट होता है बच्चों वो 8.5 होता है, याद रखेंगे आप लोग इस क्वेश्चन। और टेम्परेचर उतना कितना होना चाहिए बच्चों, 1150 डिग्री सेल्सियस का टेम्परेचर होना चाहिए। 15 मिनट तक क्या किया जाता है उसको इसमें रखा जाता है। Question number eleven, which of the following is the longest phase of, ठीक है, एस्ट्रस साइकिल। तो जो एस्ट्रस साइकिल होता है बच्चों ये सबसे लंबा चरण होता है। तो इसमें क्या होता है बच्चों, किस लिए इसका यूज किया जाता है, तो याद रखेंगे बच्चों ये क्या होता है, इसका मतलब क्या होता है, पशुओं का गर्म होना, मतलब पशु क्या आना, हीट पर आना, ये माना जाता है, जिसे मदचक्र या एस्ट्रस साइकिल कहते हैं। सबसे लंबा साइकिल होता है जिसे क्या कहा जाता है बच्चों, डिसएस्ट्रस के नाम से भी जाना जाता है। निम्न में से कौन सा एस्ट्रस चक्र का सबसे लंबा चरण है, डिसएस्ट्रस होना, याद रखेंगे आप लोग, ठीक है।
क्लियर है बच्चों, बन जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन और हमारा आज का लास्ट क्वेश्चन, ठीक है, refrigeration is the most commonly used pasteurization method for, ठीक है, पाश्चराइजेशन किस लिए किया जाता है बच्चों, आपको पता है क्रीम निकालने के लिए, मतलब मथानी से जो मथा जाता है क्रीम निकालने के लिए। तो पाश्चराइजेशन किस लिए किया जाता है बच्चों, पाश्चुरीकरण विधि किस लिए यूज़ किया जाता है, क्या निकालने के लिए, क्रीम निकालने के लिए इसका यूज़ किया जाता है। उस समय टेम्परेचर कितना होना चाहिए बच्चों, क्रीम निकालने के लिए हंड्रेड डिग्री से के आसपास टेम्परेचर होना चाहिए। इसको फ़ारेनहाइट में निकालेंगे तो बच्चों क्या आ जाएगा, फ़ारेनहाइट इक्वल टू क्या होता है, आपका फॉर्मूला होता है नाइन सी अपॉन फाइव प्लस क्या होता है थर्टी टू होता है। इसमें आप सी की वैल्यू क्या रख दो, हंड्रेड रख दो, तो नाइन इंटू हंड्रेड हो जाएगा, अपॉन में क्या जाएगा फाइव प्लस थर्टी टू, आप इसको काट दो कितने बार में बच्चों, ट्वेंटी टाइम में, तो ये मल्टीप्लाई करो कितना हो जाएगा वन एट्टी प्लस थर्टी टू का थर्टी टू, आप प्लस करो कितना जाएगा बच्चों टू हंड्रेड ट्वेल्व फ़ारेनहाइट। तो ये फॉर्मूला भी होता है बच्चों सेल्सियस से किस में निकालने का, फ़ारेनहाइट में निकालने का। तो आई होप आपको हमारा वीडियो काफ़ी ज़्यादा पसंद आया होगा बच्चों। यदि पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करना ना भूलें, कमेंट्स करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, thank you for watching this video, have a nice day.